तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो swallowed star next in novel के एपिसोड नंबर 96 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि लूफेंग ब्रेक थ्रू कर चुका होता है। लूफेंग के इस ब्रेक थ्रू की नॉलेज हर किसी को चल गई होती है और सबको पता चल गया होता है कि लूफेंग गॉड किंग के फर्स्ट लेवल पे आ चुका है और उस और लेकिन ये नहीं पता होता है कि लूफेंग अभी गॉड किंग के फर्स्ट लेवल पे इनविंसिबल है। बस ये समझ लो कि पता चल गया उन सबको कि गॉड किंग लेवल पे ब्रेक थ्रू कर लिया है। अब ऐसा इसलिए किसी ने नहीं सोचा हो कि अभी तक कोई भी ऐसा बंदा नहीं था जो कि गॉड किंग के ब्रेक थ्रू करने के बाद इनविंसिबल बन जाए। और अगर यहाँ पे ऐसी न्यूज़ भी आती तो किसी को विश्वास तो होने वाला नहीं था। और ये एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और कल वो फाइनली मैं ऑफिशियल एपिसोड्स के पास आ ही जाऊँगा। इसी के साथ हमें दिखाया जाता है लूफेंग को, अगर नहीं लूफेंग को नहीं, फूड किंगडम्स के बंदे को, जहाँ पे वो अटैक्स करने के लिए फाइनली रेडी हो जाते हैं और वो अभी यूके किंगडम को ऊपर पूरी तरह से इन्वेंशन करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और साथ में वो अभी हुआंग सिटी को अवॉइड कर रहे होते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि वहाँ पे लुओ ही मौजूद है। उन्हें भी लुओ ही के प्लान के, उन्हें भी लुओ के ब्रेक थ्रू के बारे में पता चल गया होता है, जिसके कारण वो अभी लूहे को अवॉइड करने की ही सोचते हैं क्योंकि यहाँ पे वोंग ओल एंचेस्टर जो कि फूड किंगडम के सेकंड ब्रदर होते हैं, वहाँ पे उसकी पहले से ही दुश्मनी चल रही होती है। लेकिन वो कहते हैं कि अगर वो लुओ ही भी हमारे प्लान के बीच में आया तो यहाँ पे वो भी कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि हमारी फोर्स बहुत ही स्ट्रॉन्गर है और अभी भी वो लूहे को एक वीक सा बंदा समझ रहे होते हैं। जिसके बाद हमें हुआंग सिटी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हुआंग सिटी में लूफेंग मौजूद होता है और तभी वहाँ पे लूफेंग अपने सिल्वर रॉब में होता है, वो भी सिटी लॉर्ड मेंशन में आ जाता है। हमें दिखाया जाता है मो यूकियान को, जहाँ पे वो लूफेंग को यहाँ पे कहता है कि मास्टर यहाँ पे मेजर इवेंट हुआ है फूड किंगडम में, हमारे यूके किंगडम के ऊपर फुल फुल ऑन इन्वेंशन कर दिया है। अब यहाँ पे यूके किंगडम लिखा गया है, जहाँ पे लिखना चाहे था युवान किंगडम। अब देखो युवान किंगडम के कई सारे छोटे मोटे सिटीज़ पे उन सभी बंदों ने अटैक कर दिया होता है। अब यहाँ पे कुछ सिटीज़ रेसिस्ट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, साथ में रीइंफोर्समेंट भी बुला रहे होते हैं। लेकिन फूड किंगडम्स बहुत ज़्यादा ब्रूटल होते हैं, जैसा कि वो सबको मारना जानते थे और वो यहाँ पे कई सारे केओस वेलम के एक्सपर्ट्स को लेके उन सब पे इन्वेशन शुरू कर देते हैं। और यहाँ पे अभी केओस वेलम के एक्सपर्ट्स ही काफ़ी होते हैं उन सारे सिटीज़ को इन्वेट करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे कोई गॉड किंग नहीं था, ना ही कोई यहाँ पे केओस लेवल्स का कोई उतना पावरफुल बंदा होता है, जिसके कारण वो सभी बंदे कुछ भी नहीं कर पाते और वो सभी उन सब पे कब्जा करते जा रहे होते हैं। साथ में उन्होंने गॉड किंग्स को भी लिया होता है, क्योंकि अगर यहाँ पे कुछ हुआ तो ये गॉड किंग्स ही उन सबका मुकाबला कर सकते हैं। लेकिन अभी की फ़िलहाल सभी चीज़ केओस लेवल्स के बंदे ही संभाल रहे होते हैं। फिर दिखाया जाता है कि वो सारे चार food god four god king जो कि फूड किंगडम्स के होते हैं वो तैयार होते हैं बस अपने हेड लीडर्स की यहाँ पे इजाज़त लेने के लिए।
और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि वो डिले नहीं करते, वो अटैक करना शुरू कर देते हैं और उन्होंने फुल वॉर डिस्ट्रक्शन चालू कर दी होती है। अब यहाँ पे हमें ऐसा दिखाया जाता है फूड किंगडम्स के द्वारा कि उन्होंने फुल इन्वेंशन नहीं शुरू किया है, क्योंकि अभी तक उन्होंने किसी भी गॉड किंग को वॉर के अंदर नहीं उतारा होता है, क्योंकि यहाँ पे केओस रेवल्स में सब फाइट होती है तो वहाँ पे गॉड किंग अपीयर नहीं होते। लेकिन यहाँ पे जिस तरह से वो फाइट कर रहे थे उस तरह से साफ मतलब था कि वो उन्होंने फुल इन्वेंशन कर दिया है। बस वो यहाँ पे सबको दिखा रहे होते हैं कि युआन किंगडम कितना ही कमज़ोर है। और अब फिर हमें दिखाया जाता है फूड किंगडम्स को, जो कि पूरी तरह से उस पर अटैक कर दिया होता है। हमें वहाँ पे युआन किंगडम के कैपिटल रूलर्स को दिखाया जाता है, जहाँ पे एक बंदा आके अपने हेड को बताता है कि फूड किंगडम्स ने इन्वेंशन शुरू कर दिया है और अभी तक वो उसने फुल स्केल इन्वेंशन का एडवांस नहीं किया, लेकिन फिर भी उन्होंने अटैक कर दिया और हमें लगभग बत्तीस लार्ज सिटीज़ को और सेवन केओटिक स्टेट्स को खो दिया है और हमें हमारी आर्मी भी कम्प्लीटली फॉल हो चुकी है। जिसके बाद वो कहते हैं कि वो अगर ऐसा चलते रहे तो हमें अपने जगह को छोड़कर जाना होगा। और वो कहते हैं कि हमें कैसे भी करके उन्हें रोकना होगा, वरना हमारा यानफेंग एंशिएंट किंगडम यहाँ बर्बाद हो जाएगा। अब ये जानकर हमें दिखाया जाता है कि वो लीडर भी बहुत ही हैरान होते हैं, उनके पास भी अभी इतनी इनफ पावर नहीं होती कि वो अभी उसका सामना कर सके, वो उसके रूलर ऑफ टानुंग को हरा सके। और हमें वहाँ पे एक वुमेन को भी दिखाया जाता है जो कहती है कि अभी हमें एक्सटर्नल फोर्सेस पे रिलाई करना होगा, हमें यहाँ पे बंदे को लाना होगा ताकि वो फोर किंगडम से फाइट कर सके। और वो यहाँ पे सजेस्ट करती कि हमें यहाँ पे गॉड किंग लूहे को भी यहाँ पे ज्वाइन करना होगा, उन्हें मनाना होगा। अगर वो यहाँ पे ज्वाइन करने के लिए रेडी हो गए तो हमें ये, ये ऐसा हमें ये पता है कि वो इस चीज़ को संभाल लेंगे और वो यहाँ पे अटैक करना भी छोड़ सकते हैं फोर किंगडम्स वाले। लेकिन अभी के फ़िलहाल वो यहाँ पे जान कंफर्म नहीं थे कि लूफेंग उनकी मदद करेगा या फिर नहीं। और यहाँ पे फोर गॉड किंग्स भी होते हैं जिनके पास अभी कोई चॉइस नहीं होती, क्योंकि उनके पास अभी इतनी पावर्स नहीं होती कि वो फोर किंगडम्स के फोर गॉड्स का मुकाबला कर सके। और वो सब इन सब के बारे में सोचते हैं। अब देखो उन सबको अपनी जान की भी फिक्र होती है और साथ में अपने बीवी बच्चों की भी जान की फिक्र होती है। और इसी के साथ हमें दिखाया जाता है कि वो अभी लूहे को यहाँ पे लाने की सोच रहे होते क्योंकि उन्हें लूहे की पोटेंशियल के बारे में पता होता है। कहता है कि अगर देखा जाए तो लूहे को यहाँ पे मैं अपनी एंशिएंट किंगडम में ज्वाइन कराने के लिए बुला सकता हूँ, लेकिन अभी यानफेंग एंशिएंट किंगडम सिर्फ एक सेकंड टायर पावर किंगडम होता है। और यहाँ पे देखा जाए तो लूफेंग की पावर इतनी काफ़ी थी कि लूफेंग चाहे तो अभी अपना खुद का एक सेकंड टायर किंगडम इस्टेब्लिश कर सकता था। वही वो सोच रहे होते हैं कि क्या लूफेंग सच में उनकी मदद करेगा या फिर नहीं, क्योंकि लूफेंग की स्ट्रेंथ यहाँ पे पूरे कॉन्टिनेंट में मानी जा रही है। यहाँ पे वो इसी के बारे में सोच रहे होते हैं, लेकिन फिर भी वो यहाँ पे कहते हैं कि मुझे कोई ना कोई चांस लेना होगा, मुझे कैसे भी जाकर उनसे बात करनी होगी ताकि लूहे इसके लिए मान जाए।
और इसी के साथ वो अपने साथ कई सारे सर्वेंट्स को भी ले जाते हैं ताकि वो लूहे से मिल सके। और हमें सीन चेंज कर हुआंग सिटी के रॉयल पैलेस ब्लैक बचर का सीन दिखाया जाता है। ब्लैक बचर वही है जो कि लूफेंग के लिए टेस्टी टेस्टी स्वादिष्ट खाने बनाता था। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे वो मास्टर आ जाते हैं और ब्लैक बचर से बात करते हैं और ब्लैक बचर को भी उठा कर ले जाते हैं। अब देखो ब्लैक बचर और उनमें यानफेंग एंशिएंट किंगडम के लीडर के बीच में बात होती है जो कि बकवास होती है, इसको मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला। बस ये समझ लो कि वहाँ पे आते हुए पूछते तुम लूफेंग के लिए काम करते हो, लूफेंग तुम्हें जानता था ना? तो वो कहता है हाँ। जिसके बाद वो उसे उठा के ले जाते हैं कि देखो तुम साथ में रहोगे तो ऐसे यहाँ पे अच्छे से समझौता हो जाएगा। जिसके बाद वो वहाँ पे निकल जाते हैं। और यहाँ पे ब्लैक बच्चा भी जब जानता है कि लूफेंग गॉड किंग बन चुका है तो वो भी हैरान हो जाता है, क्योंकि वो अभी भी अभी सिर्फ इटर्नल ट्रू गॉड लेवल का ही बंदा होता है और लूफेंग भी उस वक्त इटर्नल ट्रू गॉड लेवल का ही बंदा होता है, लेकिन इतनी जल्दी ब्रेक थ्रू करने के कारण वो भी हैरान हो जाता है। मैं तो उस वक्त के उस लेवल का बंदा था वो लूफेंग। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि वो लूफेंग से मिलने के लिए निकल जाते हैं। और अभी के फ़िलहाल हमें लूफेंग का सीन दिखाया जाता है जो कि अभी अपने कल्टीवेशन पे ध्यान दे रहा होता है। और तभी हनफेंग सिटी में वहाँ पे लूफेंग से मिलने के लिए यानफेंग एंशिएंट सिटी के लॉर्ड आ जाते हैं और दिखाया जाता है कि वो वहाँ पे अपने ग्रुप्स को साथ लेकर आए हुए होते हैं। और यहाँ पे आके वो लूफेंग से मिलता है। लूफेंग उन्हें अपने सिटी लॉर्ड मेंशन के अंदर ले आते हैं जहाँ पे किंग यू लूफेंग के सामने बैठे हुए होते हैं और लूफेंग की तारीफ करते हुए कहते हैं कि मैंने यहाँ पे तुम्हारे बारे में रूमर सुना कि तुम गॉड किंग बनने के बाद भी बाद ही फर्स्ट स्टेज में इनविंसिबिलिटी पे आ चुके हैं और तुम्हें देखने से ऐसा लग रहा है कि ये रूमर सच है। तुम्हारी फिजिकल बॉडी तो सच में second god of second stage of god king पर आ चुकी होती है और तुम्हारी पावर्स भी बहुत ज़्यादा होती है और वो भी अभी सेकंड गॉड स्टेज पे सेंस कर पा रहे होते हैं लूफेंग की टेरिफाइंग और आप जहाँ पे उन्हें भी यकीन नहीं था कि वो लूफेंग को हरा सकते हैं या फिर नहीं। वो कहते हैं कि आपने तो मुझे सरप्राइज ही कर दिया है और लूफेंग की तारीफ करते हैं। अब लूफेंग यहाँ पे कहता है कि ऐसी बात नहीं है, ये सब तो आपकी ही वजह से हुआ है जिसकी वजह से मैं आज इस समय तक आ चुका हूँ। और वो कहता है कि यहाँ पे आपने जो मुझे अपनी बेटी के द्वारा एक लीफ को भेजा था वर्ल्ड ओरिजिन मदर ट्री की, उसकी वजह से ही मैंने अपनी कल्टीवेशन को इतनी आगे तक पहुंचा पाया और मैंने अपनी कल्टीवेशन को प्रोफाउंड लेवल तक ले गया और ये उसी केओटिक क्रिएचर्स की वजह से हुआ था। अब देखो लूफेंग को वो लीफ मिली थी जिसके कारण वो केओटिक लेयर्स में जाके केओटिक क्रिएचर्स को कलेक्ट कर पाया था, जिसके कारण वो स्टडी किया था, जिसके कारण वो ट्रांसफॉर्मेशन टेक्निक को सीख पाया था अपने स्टेजेस से अर्ली, जिसके कारण उसकी पावर बढ़ चुकी थी, जिसके कारण ही लूफेंग ने कई सारे बंदों को मारा भी होता है और यहाँ पे लूफेंग अपनी पावर्स को बढ़ाया होता है। अब ये सुनकर वो बंदा वो किंग यू कहता है कि आप तो सच में पोलाइट है, वो तो सिर्फ एक पेड़ का, वो तो सिर्फ एक लीफ था जो कि इटर्नल ट्रू गॉड की था, जो कि आपको केओस लेयर में जाने के लिए मदद करता था, ये उतनी ज़्यादा अच्छी भी नहीं थी। जिसके बाद लूफेंग कहता है कि नहीं, उसने मेरी सच में बहुत मदद की थी, जिसको सुनकर वो उन्हें थोड़ा सा आराम मिलता है। जिसके बाद वो लूफेंग से कहते हैं देखिए मुझे यहाँ पे आने का एक कारण है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो लूफेंग कहता है कि फ्रीली स्पीक कर सकते हैं, जो भी है कहिए। जिसके बाद वो कहते हैं कि तुम हमारे सिचुएशन के बारे में जानते हो कि हमारे फूड किंगडम और युवान किंगडम में अभी क्या चल रहा है। यहाँ पे वो हमें मारना चाहते हैं, वो डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं और वो अभी सेकेंड स्टेज के बंदे हैं, हमारा कोई भी अटैचमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी वो हमारे साथ ट्रबल कर रहे हैं और वो हमें मारने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे सिटीज़ को हथिया रहे होते हैं और उन्होंने हमारे टेरिटरी को भी स्वैलो करना शुरू कर दिया, हमें मेजॉरिटी ऑफ किंगडम्स को भी अपने हत्थे चढ़ा लिया होता है। अब लूफेंग से कहता है कि अगर ऐसा ही हुआ तो हमारे पास रिसोर्सेज की कमी हो जाएगी और रिसोर्सेज की कमी होगी तो हमारी यानफेंग एंशिएंट किंगडम वो पूरी तरह से तबाह हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास कोई रिसोर्सेज बचेंगे नहीं जिससे कि हम अपने लोगों को कल्टीवेट करा पाएँ, जिससे कि वो सब चले ही जाएंगे। जिसके बाद वो लूफेंग से मदद करते हैं और कहते हैं कि हमें आपकी मदद चाहिए, मुझे पता है कि आपके पास आर्ट ऑफ क्लोन्स की पावर्स मौजूद है जिसके कारण आप अपनी क्लोन से फाइट कर सकते हैं, आप चाहो तो मैं आपको किसी भी चीज़ को देने को तैयार हूँ, बस आप हमारी मदद कर दीजिए। अब वो लूफेंग से इसी के बारे में बोल रहे होते हैं और कहते हैं कि अगर आप यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं भी होना चाहते हैं तो मैं आपको फोर्स नहीं करूँगा। जिसके बाद वो उसको कहते हैं कि यहाँ पे आपके पास तो आइडिया है कि यहाँ पे मैं आपको फुली अपने किंगडम में ज्वाइन कर सकता हूँ, नेचुरली देखा जाए तो मैं आपको कई सारे ट्रेजर्स और कई सारी चीज़ें भी दूंगा और आपकी सारी कंडीशन मानने को भी तैयार हो जाऊँगा। और दूसरा ये है कि अगर आप मेरे किंगडम को ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर सिर्फ आप अपना टर्न बताइए ताकि आप मैं ताकि आप मेरे टेरिटरी का पार्ट बन सके। आप चाहो तो मैं आपको ट्वेंटी के उस स्टेट भी दे सकता हूँ, यहाँ तक कि मैं आपको हंड्रेड मिलियन मेरिट पॉइंट्स की वर्थ पॉइंट्स भी दे सकता हूँ जिससे आप ट्रेजर ले सकते हो। लूफेंग को ऑफर कर रहे होते ताकि वो लूफेंग को अपनी तरफ कर सके। देखो ट्वेंटी के उस स्टेट्स ये बहुत ही होता है, बहुत ज़्यादा ही होता है। और देखा जाए तो अभी तक यहाँ फूड पवेलियन ने एट के उस स्टेट्स को अपने अंदर कब्जा भी कर लिया होता है। तो लूफेंग को ट्वेंटी के उस स्टेट्स देखा जाए तो उतना ज़्यादा भी नहीं होता है। यहाँ पे लूफेंग को दिखाया जाता है जो कहता है कि आप तो बहुत ज़्यादा जनरस हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे ज़्यादा नहीं सिर्फ टेन के उस स्टेट्स चाहिए। तो ये जानकर वो भी हैरान हो जाते हैं, किंग you पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं, उन्हें विश्वास नहीं होता कि यहाँ पे वो लूफेंग को ट्वेंटी के उस स्टेट्स देने को तैयार थे, लेकिन यहाँ पे लूफेंग को लूफेंग सिर्फ टेन के उस स्टेट्स ही मांग रहा होता है, जिसको देखकर वो हैरान हो जाता है कि आखिरकार इतने से वो कैसे मान गए। अब यहाँ पे देखो लूफेंग के अपने कारण होते हैं और आप लोग भी जानते हैं और हम लोग भी जानते हैं कि आखिरकार लूफेंग इतने कम में कैसे मान गया, क्योंकि यहाँ पे लूफेंग का पहला ही उससे ग्रूज, उससे ऐसे ही दुश्मनी चल रही है, तो ऐसा उसके लिए एक बहाना मिल जाएगा उन सब पे अटैक करने के लिए। और यहाँ पे किंग you लूफेंग से पूछता है कि चलिए तो आप बताइए कि आप अपने मूव को कब करने वाले हैं। यहाँ पे वो एक्शन लेने के लिए पूछते हैं। अब यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे देखा जाए तो मैं अभी एक्शन लूँगा और यहाँ पे मैं उसे फाइट करने के लिए भी तैयार हो जाऊंगा। और वो लूफेंग को टेन के उस के स्टे देने के लिए भी तैयार हो जाते हैं, क्योंकि ये उनके लिए बहुत ही अच्छा सौदा होता है। यहाँ पे वो कहते हैं कि लूफेंग भी कहता है ठीक है, लेकिन यहाँ पे मुझे वो टेन के उस स्टे अपने हिवांग सिटी के बगल के बॉर्डर पे ही चाहिए ताकि वो एक साथ रह सके और लूफेंग एक साथ उन सबको ऑक्यूपाई कर सके। तो वो कहते हैं ठीक है मैं अरेंजमेंट कर दूंगा, जिसके बाद वो वहाँ से चले जाते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। वो बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं कि यहाँ पे लूफेंग ने उनके साथ इतने अच्छे से ट्रीट की थी और उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि लूफेंग उनका ट्रीट सिर्फ उनको एक लीफ देने की वजह से हो रहा था। और हमने देखा है कि लूफेंग किसी, अगर कोई भी लूफेंग के साथ अच्छा व्यवहार करता है, उसे अच्छा ट्रीट करता है, तो लूफेंग भी उसको बहुत ही अच्छे से ट्रीट करता है। यहाँ पे सब लोग प्रिपेयर हो जाते हैं। लूफेंग भी कहता है कि वो सभी सेकंड स्टेज के युवानमू ब्लड लाइन के बंदे हैं, तो मुझे भी अच्छे से प्रिपेयर होके रहना होगा। और लूफेंग अपने आप को पावरफुल बनाना शुरू कर देता है, लेकिन देखा जाए तो इस दस दिनों में क्या ही लूफेंग खुद को पावरफुल बना पाएगा। और यहाँ पे सारी इंटेलिजेंस को लेने लगता है ताकि वो जितने भी रूमर्स हैं, जितने भी चीज़ें हैं, जितने भी पावर्स है फूड किंगडम्स के बारे में, वो उसको अच्छे से जान सके। तो इसी के साथ हमारी एपिसोड भी खत्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि फूड किंगडम्स के साथ आगे फाइट कैसे होने वाला है। और यहाँ पे कल हम ऑफिशियल एपिसोड आ जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।